Realme के डिवाइसेस में यहाँ पर बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा है कि जब वो परमिशंस के अंदर जाते हैं, चाहे वो व्हाट्सएप की हो, फेसबुक की हो, Instagram की हो, स्नैपचैट की हो, कोई सी भी परमिशन के अंदर जाते हैं तो उनको यहाँ पर लिख कर आता है सेट सबऑर्डिनेट परमिशन। तो बेसिकली इसका मतलब क्या होता है, तो चलिए मैं आपको सिंपल सा एक गूगल सर्च से समझा देता हूँ। तो मैंने देखिए यहाँ पर गूगल सर्च किया तो यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए, the subordinate permission feature goes deeper management feature by letting users see which apps can read device SMS, write और delete SMS, use camera and much more. तो बेसिकली सबऑर्डिनेट परमिशन में आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप रोक सकते हैं। आप अगर कोई ऐप के अंदर किसने आपकी डेटा पढ़ा, यानी कि देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, आ, मैं समझा दूँ, which app can read device SMS, तो कौन सी ऐप आपके डिवाइस के मैसेजेस को रीड कर सकती है, जो भी ओटीपी आते हैं वो ऑटोमेटिक रीड कर सकती है, और डिलीट एसएमएस ऑटोमेटिक, बहुत सी एप्लीकेशन ऑटोमेटिक डिलीट कर सकती हैं, और कौन सी एप्लीकेशन कैमरा यूज़ कर सकती हैं। तो बेसिकली थोड़ा सा क्रिटिकल है, अगर आप नहीं समझ पाएंगे। वैसे ज़्यादा आपके लिए कुछ खास नहीं है, बस यहाँ पर आप थोड़ा सा डीप कर सकते हैं। यहाँ पर परमिशंस तो होती हैं, बट उसके लिए एक लेवल ऊपर सेट सबऑर्डिनेट परमिशंस आ गई हैं। यहाँ पर आप परमिशंस को और अच्छे तरीके से इनेबल डिसेबल कर सकते हैं, और यहाँ पर आपको अच्छी सिक्योरिटी मिल जाती है। तो आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको इसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।